हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
कभी आप लोगों ने सोचा नहीं होगा आप सबके जीवन में कि बहुत सारे लोग आतंक मचाते हैं, परेशान करते हैं, दोस्त, यार, पार्टनर्स, पति पत्नी, सब कुछ। कभी आपने सोचा है कि एक और आतंक आप सबके जीवन में आ सकता है और वो आतंक ग्रहों का आतंक है। जी हाँ, आज हम यही बताने जा रहे हैं कि जब ग्रह आतंक मचाते हैं तो कैसा कैसा लगेगा। जब ग्रह आतंक मचाएंगे तो कैसे आपको एहसास होगा कि ये ग्रहों का आतंक है। अभी पीछे एक दो दिन पहले ही एक सज्जन आए थे तो मिल गया एक हमको अच्छा टॉपिक, और बातों बातों में ये शब्द जब पकड़ा तो मैंने कहा वाओ, तो बहुत कैची वर्ड है। हर एक सोच और उस सोच को जब हम क्रिया में बदलते हैं तो उसी दौरान ग्रह अपना खेल खेल जाते हैं। तो ग्रह जब अटैक करते हैं, जब आतंक मचाते हैं, तो ये सबसे ज़्यादा हमारी सोच को प्रभावित करते हैं। इनका अटैक ही डायरेक्ट हमारे ब्रेन पर होता है। तो आतंक मचाने वाले आतंकवादी ग्रहों का आज जिक्र कर रहे हैं। हर एक ग्रह अपने अपने आप में आतंकवादी है। जैसे हर एक मानव के अंदर एक आतंकवादिता छुपा हुआ है, एक दुर्गुण का नाम आतंकवादिता है, डराना, तो हर ग्रह में वो दम है। आपके हमारे प्रारब्धानुसार वो आतंक हमें ग्रहों के द्वारा मिल जाता है। हम सबको ग्रहों के द्वारा वो आतंकवाद मिल जाता है। किसी भी ग्रह के साथ चंद्र का दूषित होना आपके कुंडली के सबसे बड़े आतंकवादिता की निशानी है। समझिएगा बात को, सबसे बड़े आतंकवादिता की निशानी है। अब देखिए, अगर चंद्रमा राहु के साथ है, आपकी कुंडली में आतंकवादी घुस गए। अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा शनि के साथ है, भैया आ गए आतंकवादी। अगर चंद्रमा नीच के मंगल के साथ हो, नीच भंग राजयोग बन जाता है, वहां पर चंद्रमा सुग्रही होता है, बट आ गए आतंकवादी। अगर चंद्रमा नीच के सूर्य के साथ हो, राजा रानी योग बनता है, बट आ गए आतंकवादी। पीड़ित चंद्रमा किसी भी ग्रह के साथ आपके कुंडली में आतंकवादिता के आरंभ करने का पहला सोपान होता है। बोलो सियावर रामचंद्र की जय। तो आज ये जो विषय हम लेकर के आए हैं कि आप कैसे जानें कि ग्रहों का आतंक कैसे मचता है। सबसे पहले चंद्रमा के साथ का संबंध देखना होता है। चंद्रमा आपके जन्मांक में कितना स्ट्रांग है, कितना दूषित है, कितना पीड़ित है, किस तरह की स्थिति में है, सब कुछ इसी पर निर्भर करता है।
तो इन प्रभावों को ही जीना है आपको, इन प्रभावों से आपको जीना है, इन प्रभावों में आपको जीना है। ये समस्त प्रभाव आपके लिए एक सकारात्मक पक्ष पैदा करते हैं। अगर मानसिक रूप से अपने आप को मजबूत कर लिया जाए तो ग्रहों के आतंक को कुछ हद तक कम किया जा सकता है। अब कैसे मजबूत किया जाए, इसके लिए आपको चंद्रमा को बलवान करना पड़ेगा। चंद्रमा को बलवान कैसे करें, चंद्रमा को संतुलित कैसे करें, इसके लिए सिर्फ एकमात्र चारा है, स्त्री शक्ति की पूजा करिए, नारी शक्ति की पूजा करिए। घर में जितनी महिलाएं हैं, माताएं, बहनें हैं, बेटियां हैं, सबका यथोचित सम्मान करिए, सबसे ऊंची आवाज में बात ना करिए, उनका आदर करिए। उनकी स्थिति कैसी है, अब यहाँ पर ये तर्क कुतर्क मत दीजिएगा कि वो ऐसी हो तो क्या करें, वो ऐसी रहे तो क्या करें, हमसे उससे नहीं लेना देना है। आप कैसे हैं इससे लेना देना है। हम बदलेंगे युग बदलेगा, हम सुधरेंगे युग सुधरेगा। शुरुआत खुद से करनी है। तो आप अपने आप के अंदर के भावों को थोड़ा सा और सुसंस्कृत करिएगा और सुसज्जित करिएगा और शुभ बनाइएगा। ये आपके लिए बेहद शुभ और पॉजिटिव होगा। ये आपके लिए बेहद शुभ होगा। तो इन समस्त प्रभावों को आपको जागृत रखना होगा सदैव। जिस दिन ये ग्रह अटैक करेंगे सब नष्ट हो जाएगा, सब कुछ समाप्त हो जाएगा, सब कुछ समाप्त हो जाएगा। बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है, बहुत पॉजिटिव रहने की आवश्यकता है और बहुत सोच विचार कर काम करने की आवश्यकता है। अगर आपकी कुंडली में इस प्रकार की बुरी स्थिति बनी हुई है कि ग्रहों के रूप में आतंकवादी आपकी कुंडली में घुस गए हैं, तो आपको सावधान मैं करता हूं, आपका एस्ट्रो फ्रेंड करता है, आप बहुत सावधान रहिएगा, अन्यथा यह आपके लिए बेहद घातक सिद्ध होगा। फिलहाल के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। इसका कोई उपाय हमारे तमाम वीडियोस में आप पा सकते हैं। चंद्रमा की शुभता के लिए बहुत सारे प्रयोग हमने बताए हैं। चंद्रमा को कैसे शुभ किया जाए, सफ़ेद धागे का प्रयोग है, लहसुन का प्रयोग है, रुई और परफ्यूम का, इत्र का प्रयोग है, तमाम प्रयोग हैं, चावल का, सफ़ेद रुमाल का प्रयोग है, बहुत सारे प्रयोग हैं। आप सर्च करिए हमारे चैनल पर, आपको सारी जानकारियाँ मिलती रहेंगी।
तो उम्मीद करते हैं ग्रहों के रूप में आपकी कुंडली में घुसे आतंकवादियों से आप बच सकेंगे और हमारा आपका स्नेह यूं ही बना रहेगा। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आप सबके इस प्यार के लिए। फिलहाल खुश रहिएगा, हंसते रहिएगा और कल से शुरू हो चुके नवरात्र का आनंद उठाइएगा और दिव्यतम प्रयोगों से लवरेज इस चैनल के ऐतिहासिक लाभांश को अपने जीवन में भोगने के लिए तैयार रहिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार, जय श्री कृष्णा, श्री राधे। हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।